अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं रोल प्लेस के साथ बच्चे क्या सीखते हैं और क्या चीज़ें ऑब्ज़र्व करते हैं, कैसे उनकी लर्निंग इन्हेंस होती है और कैसे उनकी ऑब्जर्वेशन डीप होती है और शार्प हो जाती है। So what are the ways? आज सबसे पहले हम चलेंगे लिटरेसी और कम्युनिकेशन से। क्या बच्चे सीख रहे हैं, क्या लर्निंग हो रही है, क्या एक दूसरे से जब वो बातचीत कर रहे हैं तो उनकी क्या ऑब्जर्वेशन है। सबसे पहले बच्चे जो सीखते हैं वो सुनना सीखते हैं, उसको कॉम्प्रिहेंड करना सीखते हैं। म्यूचुअल डिस्कशन होती हैं बच्चों के दर, दरमियान। दोस्त अगर Role Play कर रहे हैं तो दोस्तों के दरमियान, आ, अगर एक दोस्त एक का रोल प्रिटेंड कर रहा है तो दूसरा दोस्त समझता है कि अब मुझे क्या ऐड करना चाहिए। तो ये लिसनिंग कॉम्प्रिहेंशन है, अंडरस्टैंड करना है कि उसका दोस्त क्या कर रहा है। या आप क्लास में Role Play करा रहे हैं तो बच्चे एक दूसरे से डिस्कशन में समझते हैं कि वो कौन से कैरेक्टर्स हैं जिनका वो Role Play करने जा रहे हैं, क्या चीज़ें उनको ज़रूरी हैं, क्या डायलॉग्स हैं, वो इकट्ठे प्लान आउट करते हैं और एक दूसरे के व्यूज़ को समझने की कोशिश करते हैं। स्पीकिंग स्किल्स बच्चों में डेवलप होती हैं। जब वो एक दूसरे से डिस्कशन करते हैं तो बच्चों में कॉन्फिडेंस आता है, उनको ये पता चलता है कि हमने अपनी ओपिनियन, अपनी बात दूसरे को कैसे समझानी है, क्या अल्फाज, क्या जुमले इस्तेमाल करने हैं। आज जब वो ये तमाम जुमले अल्फाज इस्तेमाल कर रहे होते हैं, अपने रोल्स बता रहे होते हैं, उसकी वजह बता रहे होते हैं कि ये ऐसा क्यों है, तो वो टेंसेस इस्तेमाल कर रहे होते हैं। कुछ जुमले आ, आपके प्रेजेंट टेंस में होते हैं, कुछ पास्ट टेंस में होते हैं, कुछ जुमले जो हैं फ्यूचर के जुमले होते हैं। तो they actually use this grammar and terms in the discussion, और that is a very important thing कि उनकी स्पोकन स्किल्स डेवलप होती हैं। रीडिंग उनकी डेवलप होती है। बच्चे जो हैं जब हम उनको प्रिटेंड प्ले में डालते हैं या रोल प्लेइंग में डालते हैं, जो करेक्टर्स होते हैं वो उसको पढ़ते हैं, तो पढ़ने के बाद उसको अंडरस्टैंड करके मिमिक करते हैं कि ये करेक्टर्स बोलते कैसे हैं, इनकी स्पीच इन्फ्लेक्शंस कैसी हैं, आ, कैसे स्पीच इन्फ्लेक्ट करती है, आ, कहाँ आहिस्ता बोलते हैं, कहाँ तेज़ बोलते हैं, कौन तुतला के बोलता है, कौन बहुत तेज़ी से बोलता है। तो they understand a variety of things और मीनिंग ऑफ द वर्ड्स जो कि हम रीड आउट कर रहे होते हैं। बच्चे बहुत से फेशियल एक्सप्रेशन को वर्ड्स से गेस करते हैं कि इसका मतलब ये है कि हमें ऐसे फेशियल एक्सप्रेशन देने हैं और अपनी बॉडी लैंग्वेज से एक्सप्रेस करते हैं। बच्चों की फिज़िकल डेवलपमेंट में भी Role Play बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। बच्चों को अपॉर्चुनिटी मिलती है Role Play के अंदर कि वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करें और जो आपके रूटीन के चोर्स हैं, फॉर एग्जांपल कि जैसे हम बच्चों को सिंपल हाउस होल्ड चोर्स सिखा रहे हैं या उनको Role Play करा रहे हैं, आ, खाना पकाना, गाड़ी धोना या सफाई करना आ, या अपनी गाड़ी को ड्राइव करना, तो ये तमाम चीज़ें बच्चे जो हैं बुनियादी तौर पर सोचते हैं और इन रूटीन को Role Play में आपको करके दिखा सकते हैं। उस पर इंटरेस्टिंग किस्म की एक बाकायदा ड्रामा क्रिएट कर सकते हैं। आ, इस तरीके से बच्चों की मोटर स्किल्स और जो आपकी ग्रोस मोटर कंट्रोल है वो डेवलप होता है। बच्चे चीज़ें उठाते हैं, अपना सेट सेट करते हैं, अपने आप को सेट करते हैं, चीज़ों की अरेंजमेंट करते हैं। आ, उसके अलावा बच्चों की फ़ाइन मोटर स्किल्स भी डेवलप हो जाती हैं, जिसमें बच्चों को आप मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें देते हो जिसको वो मैनिपुलेट कर सकते हैं रोल प्लेइंग में, जैसे कि चम्मच चलाना, आ, किसी चीज़ को पिकअप करना और इस किस्म की पेंसिल्स के साथ काम करना, लेबल्स के साथ काम करना। सो बच्चों की दोनों आपकी ग्रोस मोटर और फाइन मोटर स्किल्स जो हैं वो डेवलप होती हैं। मैथमेटिक्स में Role Play क्या रोल अदा कर सकता है? अब बच्चे फॉर एग्जांपल अगर वो प्रिटेंड प्ले में दुकानदार बने हुए हैं और वो ख़रीदो फ़रोख्त कर रहे हैं, ग्राहक बने हुए हैं, तो वो मनी, एक फ़ेक मनी एक्सचेंज करते हैं। उसमें वो देखते हैं कि हमने कितने दिए, हमें कितने लेना है, एडिशन देखते हैं, सब्सट्रैक्शन देखते हैं, आ, मनी के अंदर ये देखते हैं कि अगर इसको डबल किया जाए तो कितना होगा, अगर इसको हाफ किया जाए तो कितना होगा। उसके अलावा बच्चों के एक्सपीरियंसेस में कंपैरिजन आ जाता है। फॉर एग्जांपल कि तुम्हारे पास मुझसे दो गुना ज़्यादा है या तुम्हें मुझे दो चीज़ें और देनी चाहिए या हंड्रेड्स क्या हैं। तो दीज आर द डायलॉग्स जो बच्चे दुकानदार बन के या एक बैंकर बन के आ, या एक टीचर बन के या एक ग्राहक बन के अदा करें, पर they are actually learning mathematical concepts as well. Shapes के बारे में, स्पेस के बारे में जो also it is also a part of a mathematics, वो लर्न करते हैं। आ, मिसाल के तौर पे ये शेप क्या है कि ये प्लेट मेरे लिए बहुत बड़ी है या बिस्तर मेरे लिए बहुत छोटा है। स्पेस कहाँ से आइडेंटिफाई करते हैं, मेरे पीछे कितनी चीज़ें हैं, मेरे आगे क्या थी और मेरे राइट साइड पे कौन है, लेफ़्ट साइड पे कौन है, ऊपर क्या है, नीचे क्या है। ये तमाम डायलॉग्स ऐसे डायलॉग्स हैं जो स्पेस के बारे में बच्चों की अंडरस्टैंडिंग को मज़ीद बेहतर बनाते हैं। और बच्चे क्या सीख सकते हैं इसके अंदर? अपनी दुनिया के बारे में सीख सकते हैं, लोगों के बारे में सीख सकते हैं, कल्चर के बारे में सीख सकते हैं। सो, पहली चीज़ तो बच्चे जब Role Play करते हैं तो उन्हें अंदाज़ा होता है कि उनके अंदर और जिस करेक्टर का वो Role Play कर रहे हैं उनमें क्या डिफरेंसेस हैं, आ, उनकी एज का क्या डिफरेंस है, जेंडर का क्या डिफरेंस है, फैमिलीज़ का क्या डिफरेंस है, आ, वो किसी और कम्युनिटी के मेंबर का मैं Role Play कर रही हूँ, उसकी और मेरे एक्सेंट में और उसके और मेरे कल्चर में, लिबास में, वैल्यूज़ में और ट्रेडिशंस में क्या फ़र्क है। Role Play के थ्रू बच्चे जो हैं facial expression, body language, gesture, voice tone और एक्सेंट शो करते हैं जो मुख्तलिफ़ इलाके के लोग होते हैं, मुख्तलिफ कल्चर के लोग होते हैं, जिससे बच्चों की अवेयरनेस बढ़ती है। बच्चे टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल करते हैं Role Play में और प्रिटेंड करते हैं कि they know how to use a technology. For example बच्चे जब Role Play कर रहे होते हैं तो कई दफ़ा वो टीवी एंकर बने होते हैं, कई दफ़ा वो कई डायरेक्टर बने होते हैं और वो कैमरास को यूटिलाइज़ कर रहे होते हैं, या वो कंप्यूटर इंजीनियर बन जाते हैं, they are just typing on a keyboard और चीज़ों को वो यूज़ कर रहे होते हैं। आ, अगर वो आ, कहीं कैशियर हैं तो वो बार कोड स्कैनर बन जाते हैं।
They actually pretending how to use these item, what are the names of these items, और आप इन चीज़ों के साथ करते क्या हैं, इनके फंक्शंस क्या हैं, वो प्रिटेंड करते हैं और इसको लर्न भी कर रहे होते हैं साइड बाय साइड। सो, uh, बच्चे जो हैं uh, कई दफ़ा स्विचर्स यूज़ करते हैं, टाइमर्स यूज़ करते हैं uh, ताकि बीप्स क्रिएट की जा सकें। So they learn how to use these kind of technology. और वो सिम्बॉलिक टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल करते हैं रिसाइकल मटेरियल से। फॉर एग्जांपल के अगर वो कोई अवन बनाने जा रहे हैं तो वो कार्डबोर्ड लेते हैं, उसमें उनको पता होता है कि अवन के अंदर एक डोर नीचे है, ऊपर कितने स्टोव्स हैं। So that's how they actually express what they learn about the technology, what we have around. Uh, expressive art. Expressive art के लिए वैरायटी ऑफ मीडिया और रिसोर्सेज यूज़ हो सकते हैं। मीडिया का मतलब है uh, वो चीज़ें जिसके अंदर आपकी ड्राइंग है, पेंटिंग है, परफॉर्मेंस है और आपका जो स्कल्पचर है, क्राफ्टमैनशिप है, ये तमाम चीज़ें मीडिया में आ सकती हैं। और रिसोर्सेज वैरायटी ऑफ वेज और मटेरियल जहाँ से आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने Role Play के अंदर। अ, बच्चे फ्रिक्वेंटली जो है इस्तेमाल करते हैं म्यूज़िक को, they take songs, they dance, और वो एक डिफरेंट लैंग्वेज, रिदम और मूवमेंट जो है वो शो करते हैं। This is actually another very important medium of art. और बच्चे वैरायटी ऑफ चीज़ों को इस्तेमाल कर सकते हैं रोल प्लेइंग एरिया के अंदर। फॉर एग्जांपल कर्टन्स को इस्तेमाल करते हैं, पेंटिंग्स को इस्तेमाल करते हैं, मोज़ेक बनाते हैं, इंटीरियर की अरेंजमेंट करते हैं, बॉटल्स को यूज़ करते हैं, रिसाइकल मटेरियल को यूज़ करते हैं ताकि वो सिनेरियो जो है वो आपके सामने प्रेजेंट कर सकें। सो दैट्स हाउ जब हम Role Play बच्चों के लिए डिज़ाइन करते हैं या उन्हें अपॉर्चुनिटी देते हैं तो एक रेंज ऑफ डेवलपमेंट, लर्निंग और ऑब्जर्वेशन जो है हम उसका उन्हें मौका दे रहे हैं।